मित्रों, आज हम आपको लेकर के आ गए हैं भारत पाकिस्तान की सीमा पर। अटारी गांव है, इसलिए इसको अटारी बॉर्डर भी बोलते हैं और लोग प्रचलित है बाघा बॉर्डर के नाम से। अभी हम आपको अंदर का एक उत्साह भरा, उमंग भरा, देशभक्ति से भरा हुआ माहौल दिखाने वाले हैं। और मज़ेदार बात यह है कि सामने पाकिस्तान की ओर से कोई व्यक्ति नहीं आया है देखने के लिए उनकी परेड को और सैनिकों के जोश को देखने के लिए, जबकि हमारे इधर से पूरा स्टेडियम भरा हुआ है। और ये भी कि उनके स्टेडियम की और हमारे स्टेडियम की कैपेसिटी भी अलग अलग है। हमारा स्टेडियम की जो लोगों को बैठाने की संख्या है वो कई ज़्यादा है उसकी अपेक्षा, लेकिन हमारा स्टेडियम भरा है और उनका स्टेडियम खाली पड़ा है। चलिए एक इस जोश भरे माहौल में आपको लेकर के चलते हैं।
शाम को जब वाघा बॉर्डर पर दोनों देश अपने अपने राष्ट्रीय ध्वज उतारते हैं तब यहाँ का माहौल अलग ही होता है। देशभक्ति का गजब जोश रहता है। बॉर्डर पर बना स्टेडियम भारत माता के जयकारे से गूंजता रहता है। वंदे मातरम और हिंदुस्तान जिंदाबाद के जयघोष में पाकिस्तान की ओर से लगाए जाने वाले नारे कहीं खो जाते हैं। भारत की ओर बड़े स्टेडियम में दर्शकों के बैठने की क्षमता भी पाकिस्तान की दर्शक दीर्घा से कम से कम छह सात गुना अधिक है। भारत की दर्शक दीर्घा पूरी तरह भरी रहती है, जबकि पाकिस्तान की दर्शक दीर्घा सामान्यतः खाली ही रह जाती है। हाँ, विशेष अवसरों पर वहाँ के लोग भी अच्छी संख्या में अपनी सेना का मनोबल बढ़ाने के लिए आते हैं। हो सके तो एक बार अवश्य अटारी बॉर्डर पर होकर आना चाहिए। एक तथ्य और जानना चाहिए कि अटारी बॉर्डर को पहले बाघा बॉर्डर कहा जाता था, इसलिए कई लोग आज भी इसे बाघा बॉर्डर ही कहते हैं। लेकिन बाद में पंजाब सरकार ने इसका नाम बदल दिया, क्योंकि जिस गांव बाघा के नाम पर इसे बाघा बॉर्डर कहा जाता था वह पाकिस्तान की ओर है। भारत की सीमा पर अटारी गांव है, इसलिए भारत की ओर के बॉर्डर को अब अधिकृत रूप से अटारी बॉर्डर कहा जाता है।
इसे ही कई बार अटारी-वाघा border भी कह दिया जाता है। आपको जानकर और गौरव की अनुभूति होगी कि अटारी गांव और इसके साथ क्या संबंध है। तो अटारी गांव के साथ एक गौरवपूर्ण संबंध जुड़ा हुआ है। महाराजा रणजीत सिंह की सेना के एक सेनापति साम सिंह अटारीवाला का जन्म इसी अटारी गांव में हुआ था। साम सिंह अटारीवाला ने मुल्तान, कश्मीर और पेशावर की विजय में बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। उनके साहस, पराक्रम और युद्ध कौशल से महाराजा रणजीत सिंह बहुत प्रभावित रहते थे। साम सिंह अटारी की बेटी का विवाह महाराजा रणजीत सिंह के पौत्र कंवर नौनिहाल सिंह के साथ भी हुआ था। तो मित्रों, आप अब अटारी बॉर्डर पर जब जाएंगे तो आपको वहाँ भारत का सबसे ऊंचा सबसे ऊंचा झंडा फहराते हुए पाएंगे। आपका गौरव, आपका माथा ऊंचा हो जाएगा, आप गौरव की अनुभूति से भर जाएंगे।
मित्रों, आप अटारी बॉर्डर आए, वाघा बॉर्डर आए तो सेना का ये संग्रहालय देखना ना भूलें। ये बहुत महत्व का है। भारतीय सेना के शौर्य से परिचित कराने वाला ये संग्रहालय है। यहाँ हमारे नायकों की एक गैलरी है जहाँ आप अपने नायकों से परिचित हो सकते हैं, उनके शौर्य से परिचित हो सकते हैं। इसके अलावा सेना के बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिनको जानना आपको गौरव की अनुभूति से भर देगा। तो वाघा बॉर्डर आए तो परेड देखने के साथ साथ थोड़ा सा समय इस म्यूजियम को देखने के लिए ज़रूर निकालें।